हेलो फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून। कैसे हैं आप सब? नमस्कार सबको। एक बार फिर से स्वागत है आपका TGT PGT result guru में। वेल बज गए बारह, हम आ गए दोबारा। तो मैं अदिति रस्तोगी आज आपके साथ शेयर करने वाले हैं वाली हूँ केवीएस का सिलेबस। जी हाँ दोस्तों, आप जानते हैं कि केवीएस का एग्जाम आ चुका है, KVS, PGT, TGT सब आ चुका है और उसकी नोटिफिकेशन ऑलरेडी आउट है। जैसे कि मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि मंडे से मैं आपके साथ ये सारा सिलेबस डिस्कस करूंगी। वैसे तो आप यहाँ देख पा रहे हैं कि ये KVS PGT 2022-23 का सिलेबस है, बट मैं यहाँ पर आपको TGT, PGT और पीआरटी तीनों का ही सिलेबस एक बार आपके साथ डिस्कस करूंगी, सो that किसी भी स्टूडेंट को कोई भी कंफ्यूजन ना रह जाए कि सिलेबस में क्या-क्या आने वाला है। देखिए, मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ मैं सारी ही चीज़ें डिस्कस करूं जो कि आपके एग्जाम में आने वाली हैं, जो कि आपको बहुत ज़्यादा हेल्प आउट करेंगी। तो इस क्लास में जुड़ना ना भूलें, जल्दी से सेशन को ज्वाइन कर लीजिए, लाइक एंड शेयर कर दीजिए, सो that आप और आपके जितने भी फ्रेंड्स हैं, जितने भी सहपाठी हैं और जिनको केवीएस का एग्जाम देना है, वो इसके बारे में अच्छे से जानकारी ले पाएँ, किस तरह से उनको एग्ज़ाम देना है, किस तरह का उनका पैटर्न उनको एग्जाम में मिलने वाला है, किस तरह के क्वेश्चंस उनको मिलने वाले हैं, वो सारी बेसिक इन्फॉर्मेशन आज हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो चलिए जल्दी से ज्वाइन हो जाइए क्लास में। And now let's begin with the session. ठीक है, तो अब हम सेशन के साथ स्टार्ट करते हैं कि हमारे पास क्या-क्या एग्जाम में पूछा जाने वाला है। देखिए, बेसिक वैसे तो सबसे पहले अगर मैं बात करूँ तो सिलेबस अगर देखा जाए तो इसमें English में ग्रामर प्लस लिटरेचर दोनों ही आपको मिलेंगे। ग्रामर भी मिलेगा एंड लिटरेचर भी मिलेगा, दोनों ही आपको मिलने वाले हैं। कोई ऐसा नहीं है जो आपको नहीं मिलेगा, ग्रामर लिटरेचर बोथ। लेकिन जो आपको यहाँ पर लिटरेचर मिलेगा वो थोड़ा सा जो बेसिक पार्ट, मतलब आप बिल्कुल नाइन टेंथ पे जो चले जाते हैं स्टोरी वाले पार्ट में, वहाँ पर वो आपको ज़्यादा मिल जाएंगे। कैसे कैसे मिलेंगे वो मैं आपको एक बार बता देती हूँ। जैसे देखिए, सबसे पहले तो आपके जो एग्ज़ाम है उसमें बहुत सारी वेरियस फॉर्म पोस्ट्स हैं, लेकिन हमें सारी पोस्ट्स को यहाँ पर डिस्कस नहीं करना है। हमें यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ English का सिलेबस देखना है, वो भी कौन से वाले पार्ट में वो देख लेते हैं एक बार। देखिए, आ जाते हैं थोड़ा और नीचे और नीचे और नीचे, और ये आ जाता है हमारा डायरेक्ट रिक्रूटमेंट प्रिंसिपल्स। नहीं, प्रिंसिपल्स पे भी हमें नहीं जाना है अभी, हमें जाना है सीधे वाइस प्रिंसिपल पे भी हमें नहीं जाना है।
मैंने डायरेक्ट वही लिंक लिया है जहाँ पर आपके एग्जाम की सारी इन्फॉर्मेशन आपको दे रखी है। यस, तो आ जाते हैं सबसे पहले scheme for exam of post graduate teacher. Post graduate teacher का थोड़ा सा पैटर्न देख लेते हैं एग्जाम का कि क्या रहेगा। तो देखिए यहाँ पर क्या है, पहली बात तो आपका स्कीम है जो पोस्ट ग्रेजुएट टीचर का। अब आपको यहाँ पर 180 मार्क्स के क्वेश्चंस मिलने वाले हैं और क्वेश्चंस भी कितने होंगे, 180 objective type multiple choice questions होंगे। एक क्वेश्चन का वन मार्क होगा, ठीक है, और 180 मिनट्स ही आपको मिलेंगे। सबसे ज़्यादा फायदा आपको पता है यहाँ पर क्या है, टाइम, मार्क्स और क्वेश्चंस तीनों इक्वल हैं। क्यों इक्वल हैं? तीनों तीनों 180 हैं, 180 मिनट्स, 180 मार्क्स, 180 क्वेश्चन। एक मिनट एक क्वेश्चन के लिए काफ़ी होता है लिटरेचर या ग्रामर वाले सेक्शन। आप जानते हैं कि अगर हम किसी और एग्जाम की बात करें तो वहाँ पर हमको 60 मिनट्स मिलते हैं और 100 क्वेश्चंस करने होते हैं। यहाँ पर सबसे बड़ा बेनिफिट दोस्तों यही है कि आपको 180 क्वेश्चन मिलेंगे एंड 180 मार्क्स मिलेंगे एंड 180 मिनट्स ही मिलेंगे उसे सॉल्व करने के लिए। तो यहाँ पर ये आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होने वाला है। जनरल English में आपको 10 क्वेश्चन मिल जाएंगे, हिंदी में आपको अलग, तो खैर इससे हमें लेना देना नहीं है, हमें हिंदी को क्या करना है, हाँ आपको तो बहुत कुछ करना है, लेकिन अभी हम सिर्फ English को डिस्कस यहाँ पर करेंगे। जैसे यहाँ पर बाकी जो आप देख रहे हैं कि नोटिफिकेशन तो आपने खैर पढ़ ही लिया होगा कि कितने मार्क्स का क्या आने वाला है, वो मैं आपको बता दूं। बाद में जब आपकी जो प्रोफेशनल कॉम्पिटेंसीज है सिक्सटी मार्क्स का होता है, उसमें डेमो जाएगा आपका थर्टी मार्क्स का और थर्टी मार्क्स का आपका इंटरव्यू रहेगा और ये सब चीज़ें होंगी, ठीक है। वेल, हम बात कर लेते हैं सिर्फ और सिर्फ English के सिलेबस की। तो English के सिलेबस पे आ जाते हैं हम डायरेक्ट। ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर का भी यही है, दस मार्क्स का English होगा और इसमें भी यही सेम पैटर्न रहेगा, one eighty one eighty one eighty, ठीक है। अब आ जाते हैं सीधे सीधे English के सिलेबस। पीआरटीज, पीआरटीज की भी हम बात करेंगे अभी, पीआरटीज की, लेकिन मैं आपसे बाद में बात करूंगी। पहले मैं आपको TGT PGT का बता देती हूँ कि TGT PGT का सिलेबस क्या रहने वाला है। इस PDF से आपको ये फ़ायदा होगा कि आपको और जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो भी यहाँ पर सारी मिल जाएंगी, इसलिए मैंने इसको सब कुछ साथ में कंपाइल किया, सिर्फ और सिर्फ English के पार्ट को कट नहीं किया, ताकि आपको एक ओरिजिनल फॉर्म मिल जाए, ओरिजिनल पैटर्न मिल जाए एग्जाम का, आपको कहीं इधर उधर भटकना ना पड़े। यस जी, तो ये आ गया हमारा अपने सिलेबस पे, और यहाँ पर सिलेबस में आ जाता है English, हिंदी सब कुछ आ जाता है और सब्जेक्ट स्पेसिफिकेशंस भी आ जाती हैं। अब सबसे पहले आ जाते हैं सिलेबस फॉर पीजीटीज़, और इसमें सब्जेक्ट फॉर पीजीटीज़ क्या क्या होंगे वो देख लेते हैं।
बाकी आपको यहाँ पर Maths वगैरह का भी सिलेबस मिल जाएगा अगर आप देखेंगे। ये Physics का सिलेबस हो गया, ये मैंने कुछ भी कट नहीं किया है सो that आप देख पाएंगे। सारा ही सिलेबस आपके पास एक ही जगह इकट्ठा हो जाएगा। डिस्कस हम सिर्फ और सिर्फ English का करने वाले हैं। बाकी आपके पास क्या होता है ना, एक जगह पर लिखा हुआ होगा सब, तो इसलिए ये आपको बेनिफिट करेगा। तो आप सारा धीरे धीरे करके इसे देख सकते हैं। ये PDF मैं लास्ट में अपलोड कर दूंगी सो that आपको अपने टेलीग्राम ग्रुप पे भी ये मिल जाएगी। कंप्यूटर साइंस आ गया, ये आ जाता है आपका अकाउंटेंसी का, Economics का, Geography का, तो ये जी आ गया आपका English का सिलेबस। ठीक है, तो ये आपका पीजीटी के लिए है। तो पहले इनको देख लेते हैं कि क्या है सिलेबस में। सबसे पहले तो आपका जो सब्जेक्ट होगा वो स्पेसिफिक जो भी सिलेबस रहने वाला है वो हम देखेंगे। देखिए ग्रामर का जो सेक्शन है वो मैं आपको बता दूं थोड़ा सा। पहले मैं जो सब्जेक्टिव वाला है वो आपको बता रही हूँ। इसमें देखिए आपका थोड़ा सा पहले ग्रामर वाला पार्ट आ जाता है, जैसे रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन है, जो अनसीन पैसेज है, है ना, फैक्चुअल, डिस्क्रिप्टिव और लिटरेरी। मतलब इसमें जो पैसेज होगा आपका वो फैक्चुअल भी हो सकता है, जैसे कि आपका जो भी फैक्ट्स पे बेस्ड होता है, एडिटोरियल्स पे बेस्ड होता है, डिस्क्रिप्टिव पूरे फॉर्मेट में एक ऐसे टाइप हो सकता है। लिटरेरी मतलब जैसे आपके एक्सट्रैक्ट आ जाता है पोएम में से या कोई भी चैप्टर में से, सपोज उन्होंने कोई एक्सट्रैक्ट दे दिया, पैसेज दे दिया, तो वो भी आपका आपको पैराग्राफ मिल सकता है। टू एसेस कॉम्प्रीहेंशन, ताकि आपको वो कॉम्प्रीहेंशन चेक करे, इंटरप्रिटेशन, इन्फ्रेंस एंड वोकैबुलरी। उसी में आपको वोकैबुलरी भी मिल जाएगी, अनसीन केस बेस्ड पैसेज भी मिल जाएंगे, वर्बल विजुअल इनपुट्स के, and like statistical data, charts etcetera, note making, summarization based on passage. Creative writing skills कौन सी होंगी, notice, formal, informal, invention, invitation and reply, letters based on verbal, visual, article. ये जितने भी आपके लेटर्स हैं वो सारे आपको मिल जाएंगे। Classified advertisements, poster, writing speech in 120 to 150 words based on visual clues, age appropriate, ये सारी चीज़ें आपको वहाँ पर मिलने वाली हैं। फिर ग्रामर वाला पार्ट देख लेते हैं। ग्रामर वाले पार्ट में आ जाता है, देखिए ग्रामर वाला पार्ट हमेशा सेम रहता है। Questions on gap filling, gap filling मतलब जो आपका क्लॉज टेस्ट होता है, लाइक जैसे क्लॉज टेस्ट होता है ना, क्लॉज टेस्ट क्या होता है आपका, जैसे एक आपको पैराग्राफ गिवन है और उसमें कुछ वेरियस ऑप्शंस गिवन है, जैसे first blank, second blank, third blank, so on. तो ऐसे करके फाइव या टेन आपको गिवन होते हैं और उसका एक for each blank you will be given four options और उन फोर ऑप्शंस में से कोई एक करेक्ट होता है जो कि आपको मार्क करना होता है। इस तरह से आपको मिल जाएगा और ये ज़्यादातर आपको टेंसेस के बेस पर ही मिलेंगे। तो टेंसेस के बेस पर क्लॉज टेस्ट मिलना अपने आप में एक बहुत अच्छी बात है, बहुत इजीली आप उनको फिल कर पाते हैं। आपको सिर्फ टेंसेस पढ़ना है, उसके बेसिस पर वो फिल हो जाएंगे। Questions on reordering transformation of sentences, जो क्वेश्चंस होंगे किस पर रीऑर्डरिंग में, जैसे पी क्यू आर एस होता है, ऐसे ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ सेंटेंसेस हो जाते हैं। सेंटेंस को थोड़ा सा चेंज करना कि इसको पॉजिटिव में चेंज करो, कंपैरेटिव डिग्री में चेंज करो एंड सो ऑन, इसको नेगेटिव में चेंज करो, लाइक दिस, है ना। और उसके बाद आपको जो लिटरेचर वाले पार्ट में है तो वो कुछ पोएम्स या कुछ स्टोरीज आपको मिलने वाली हैं जिस पे बेस्ड आपको क्वेश्चंस मिलेंगे, जैसे पोर्ट्रेट ऑफ अ लेडी जो कि खुशवंत सिंह की है, फोटोग्राफ या not afraid to die, we can be together, discovering Tut the saga continues, the Laburnum Top, the Voice of the Rain, Childhood, the Adventures, Silk Road, Father to Son, ये कुछ जो रविन्द्रनाथ टैगोर जी के और वेरियस राइटर्स की लिखी हुई स्टोरीज हैं वो आपको मिल जाएंगी। The Summer of the Beautiful White Horse, the Address Mother's Day Birth, the Tale of Melon City, the Last Lesson, Lost Spring, Water the Rat Trap, Indigo, Poets of Pan Poets and Pancakes, The Interview, Going Places, My Mother at 66, Keeping Quiet, A Thing of Beauty, A Roadside Stand, Aunt Jennifer Tigers, Third Level, The Tiger King, Journey to the End of the Earth, The Enemy, On the Face of It, Memories of Childhood, The Cutting of My Long Hair, We Too Are Human Beings. ये सारी स्टोरीज आपको मिल जाएंगी। अब स्टोरीज में क्या होता है, आ, आपसे एक तो ऑथर पूछा जाता है स्टोरी का एंड उसके समरी से कुछ क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। जैसे आ, किसी में से पूछ लिया कि भाई किंग वहाँ पर क्यों गया था, या इस स्टोरी में वो तीन क्वेश्चंस के आंसर क्या मांगने जाता है, तो किंग किसको तीन आंसर के तीन क्वेश्चन के आंसर भेज देखने के लिए भेजता है। तो देर आर वेरियस क्वेश्चंस की जो एक स्टोरी से फॉर्म हो सकते हैं। Specially you should know the writer, the author of each and every story, each and every poem. आपको ऑथर्स पता होने चाहिए। तो वन बाय वन अपने अपने सिलेबस में ये सारी के सारी पोएम्स और स्टोरीज को कंप्लीट करेंगे, उनका ऑथर भी समझेंगे, उनकी समरी भी समझेंगे और उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस भी करेंगे ऑन डेली बेसिस। उसके बाद आ जाता है नेक्स्ट, ये तो आपका हिंदी का हो गया, इससे हमें लेना देना नहीं है। अब नेक्स्ट मैं आपको बता देती हूँ कि क्या होगा।
अब आ जाते हैं TGT में। तो TGT में जो हमारे रहने वाले हैं वो English, आप देख पा रहे हैं कि English होगा यहाँ पर, तो इसका भी सिलेबस एक बार देख लेते हैं कि TGT का सिलेबस क्या रहने वाला है। इसके बाद मैं आपको थोड़ा सा ग्रामर का सिलेबस भी डिस्कस करूंगी, जो English में ग्रामर में पार्ट रहने वाला है वो यहाँ पर थोड़ा कम है, इसे और इलेबोरेट करा हुआ है, तो वो भी मैं आपको बताऊंगी कि अभी क्या होने वाला है। यहाँ तक बात समझ में आ रही है ना, किसी को कोई डाउट तो नहीं है? देखिए ये है आपका, और बाकी सब्जेक्ट्स का भी इसमें सिलेबस दे रखा है, तो ये PDF मैंने इसलिए ऐसे रखी है सो that आप उनको भी देख पाएंगे इजीली, ताकि आपको एक आइडिया रहेगा सारे ही सिलेबस का, इंटायर सिलेबस का। English का फ़िलहाल मैं आपको बता दूं कि इसमें सारी चीज़ें गिवन है, तो इसे आप इजीली देख सकते हैं। यहाँ पर मैंने इस तरह से इसको कंपाइल किया हुआ है। देखिए ये आपका English का सिलेबस है। अब English में TGT में क्या क्या है ये एक बार देख लेते हैं। तो यहाँ पर अगर TGT में फिर से वही चले जाएं हम अपना सब्जेक्ट वाइज जो पूरा लिटरेचर वाला पार्ट है वो क्या है, तो इसमें सबसे पहले जो कुछ स्टोरीज हैं कौन कौन सी हैं, who did Patrick's homework. अभी आपको याद हुआ होगा एच टेट की भी मैंने एक मैराथन ली थी, उसमें भी कुछ इस तरह के क्वेश्चन है, तो कहीं ना कहीं वही सारा सिलेबस यहाँ पर आपको दे रखा है। How the dog found himself a new master, टारोज रिवॉर्ड, ये टारो की स्टोरी दे रखी है। Indian American women in space, Kalpana Chawla के बारे में पूछा गया है, है ना। A different kind of school, ये एक पोएम के बारे में पूछा गया है, तो ये भी स्टोरी जो लिखी हुई है। Who I am, fair play, banyan tree. अगर कुल मिलाकर देखा जाए तो जैसे जो रस्किन बॉन्ड हैं और रविन्द्रनाथ टैगोर जी हैं, लियो टॉल्स्टॉय हैं, तो इन्होंने बहुत सारी स्टोरीज़ हैं, बहुत सारी पोएम्स हैं जो आपके नाइन्थ टेंथ में भी आती हैं, सिक्स सेवन से लेकर टेंथ इलेवन ट्वेल्थ तक भी वो स्टोरीज आती हैं, तो वो सारी ही चीज़ें यहाँ पर दी गई है। शेक्सपियर वगैरह का यहाँ पर कोई भी नॉवल नहीं है। A house a home, the kite, the squirrel beauty, where do all teachers go, the words, the wonderful words vocation. उसके बाद a pact with sun, supplementary reader, tale of two birds, the friendly mongoose, the shepherd's treasure, Tansen, the monkey and the crocodile, the wonder called sleep, a pact with the sun. देखा जाए ना तो ये स्टोरीज बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है और इनको अगर हम पढ़ते हैं तो हमें बड़ा मज़ा आता है। तो ये स्टोरी कोई इतनी डिफिकल्ट नहीं होने वाली। फिर से क्वेश्चन वही कि ऑथर्स में से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं या समरी से थोड़े बहुत कैरेक्टर्स के क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं कि ये किसने कहा, ये किसने कहा, and there are many things, तो वो स्टोरी से ही पूछा जाता है, तो वो इतना डिफिकल्ट वहाँ पर नहीं है। And stories are very interesting, तो क्योंकि ये बच्चों की स्टोरी जो होती है सुनने में बड़ा मज़ा आता है, हम लोगों को भी पढ़ने में बड़ा मज़ा आता है। तो ये these will be very very interesting. तो KVS का पेपर अपने आप में इंटरेस्टिंग और ईजी होने वाला है। थ्री क्वेश्चंस, थ्री क्वेश्चंस मैंने आपको स्टोरी एक बार अभी पिछले दिनों हरियाणा टेट का जब मैराथन लिया था तो उसमें मैंने ये स्टोरी आपको सुनाई हुई थी। A squirrel the gift of chappals भी मैंने आपको वहाँ सुनाया था। Rebel shed, Gopal and the hills of fish, and the ashes that made the trees bloom, Chevy, quality trees, detectives, mystery of the talking fan, invention of Vita, work dead and the cat and the tree, meadow surprises, garden shake. उसके बाद आ जाता है alien hand, supplementary the tiny teacher bringing up Carrie, Golu grows a nose, Chandni, the bear story, a tiger in the house, an alien hand. तो ये सारी की सारी वही स्टोरीज हैं जो अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको, थोड़े दिन पहले आपको बताई हुई थी। उसके बाद जैसे यहाँ आ जाता है the best Christmas present in the world, ये भी मैंने आपको स्टोरी सुनाई थी। और उसके बाद the tsunami, glimpses of the past, Bipin Babu, the summit within, the ant and the cricket, ये भी मैंने आपको बताया था। देखिए जैसे मैंने एच टेट में भी बताया था कि इस तरह का पैसेज आता है जिससे वेरियस क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। Geography lesson, the last bargain, the school boy, the Jodie's fawn, the duck and kangaroo, a visit to Cambridge, a short monsoon diary, on the grasshopper and the cricket. तो ये सारी ही वो स्टोरीज़ हैं जो मैंने अभी आपसे थोड़े दिन पहले ही डिस्कस करी थी और इसमें KVS में भी हम इन इन स्टोरीज़ को वन बाय वन सारी ही डिस्कस करेंगे with the question and answers. तो वो सारी चीज़ें आपके साथ कुछ भी नहीं छूटेगा, सब कुछ डिस्कस हो जाएगा ताकि आपकी अच्छे से प्रिपरेशन हो सके TGT PGT की। अब जैसे देख रहे हैं यहाँ पर थोड़ा सा सिलेबस थोड़ा सा वाइड है और जितनी भी स्टोरीज़ हैं, मतलब मोस्टली स्टोरीज़ यहाँ पर कवर हो रही हैं और सबका आपसे ऑथर्स भी पूछे जाते हैं, सबके आपसे समरी में से भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो आपको ये सारी स्टोरीज पढ़नी होंगी। हाउ द कैमल स्टोरीज भी और पोएम्स भी, how the camel got his hump ये भी पूछा जाता है, children at work, the selfish child, a treasure within, Princess September, the flight, the fight, jalebis, the fun they had, the sound of the music, the little girl, a truly beautiful mind, the snake and mirror, my childhood, reach for the top, Kathmandu, if you were, if I were you, the road not taken, the road not taken जो आपको नाइन्थ में भी सुनने को मिली होगी स्टोरी, हो सकता है हाल ही में आपने बहुत ज़्यादा टाइम ना हुआ पड़े हुए, wind rain on the roof, the lake of Isle of Innisfree, a legend of the Northland, no men are foreign, on killing a tree, बहुत ही ज़्यादा पूछे जाने वाले सवाल। A slumber did my spirit seal, the lost child बहुत पूछा जाता है यहाँ से question, the adventures of Toto, is Iswaran the story teller, in the kingdom of fools, the happy prince, the last leaf, a house is not not a home, the beggar. उसके बाद अब क्या आ जाता है, कुछ टॉपिक्स आ जाते हैं। टॉपिक्स जैसे a letter to God, Nelson Mandela, long walk to freedom, two stories about flying from the diary of Anne Frank, glimpses of India, Mijbel the otter, madam rides the bus, the Cimarron of Benares, the proposal, dust of snow, fire and ice, a tiger in the zoo, how to tell wild animals, the ball poem, Amanja, the trees, the trees भी अभी पूछा गया था last, fog, the tale of the custard, the dragon, for Annie Gregory, a triumph of surgery, the thief's story, the midnight visitor, a question of trust, footprints without feet, the making of scientist, the necklace Bholi, the book that saved the earth. तो ये सारी की सारी जो स्टोरीज हैं ये आपके सिलेबस में पूछी जाएंगी। और उसके बाद ग्रामर का पार्ट कौन सा आ जाता है, ग्रामर का पार्ट एक बार देख लेते हैं। देखो ग्रामर में TGT PGT में लगभग सेम होने वाला है। ग्रामर में डिटर्मिनर्स आएंगे। डिटर्मिनर्स क्या हो जाते हैं, वो वर्ड्स जो नाउन को क्वालिफाई करते हैं, जिसमें हमारा एडजेक्टिव भी आ जाता है, आर्टिकल भी आ जाते हैं। लिंकिंग वर्ड्स आ जाएंगे, एडवर्ब्स आएंगी, प्लेसेस एंड टाइप्स वाली एडवर्ब्स आएंगी। तो इन्होंने सिर्फ और सिर्फ प्लेसेस और टाइप्स का ही एडवर्ब आपको जिक्र किया है। जैसे ही इज स्टैंडिंग देयर, तो देयर क्या हो जाएगा, place of sorry adverb of place हो जाएगा। ऐसे ही I started my class at twelve o'clock, so twelve o'clock when I मतलब जो काम करने को बताएगा कब, कैसे, कहाँ, तो कब और कहाँ का जो जवाब देगा वही क्या है हमारा एडवर्ब है, एडवर्ब ऑफ प्लेस है। तो टेंस फॉर्म्स हैं, क्लॉजेज हैं, इसमें टेंसेज आपको गिवन होंगे।
टेंसेस से पार्ट आएगा, क्लॉजेज होंगे, पैसिवेशन होगा, एडजेक्टिव्स होगा। पैसिवेशन जैसे एक्टिव पैसिव वॉइस हो जाता है, एडजेक्टिव्स है, कंपैरेटिव एंड सुपरलेटिव फॉर्म्स आपसे पूछे जाएंगे। सपोज आपको एक पॉजिटिव डिग्री का सेंटेंस दे दिया और उससे उसे ट्रांसफॉर्म करने के लिए बोला गया कि आप इसको ट्रांसफॉर्म करो कंपैरेटिव में या फिर सुपरलेटिव में। मोडेल ऑक्सिलरीज हो जाएगा, मोडेल ऑक्सिलरीज जैसे will, shall, would, should, can, could, इन सब का जो यूज़ है वो आपसे पूछा जाएगा। Word other order in sentence types, sentence types मतलब जैसे रीअरेंजमेंट होता है ना पी क्यू आर एस वाला, तो उसमें सेंटेंसेस को रीअरेंज करना होता है। यहाँ पर सेंटेंस एक ही गिवन होगा जिसके वर्ड अपनी अपनी पोजीशन पे नहीं है, तो आपको उन वर्ड्स को अरेंज करने के लिए बोला हो जाएगा so that it can create a meaningful sentence. ठीक है, रिपोर्टेड स्पीच मतलब वही डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच है, sequence of tenses and not non finite verbs हैं जिसमें इन्फिनेटिव, जेरेंड्स और पार्टिसिपल्स आ जाते हैं, कॉम्प्लेक्स एंड कंपाउंड सेंटेंसेस होंगे, फ्रेजल वर्ब्स जरूर आएंगी। फ्रेजल वर्ब्स का मतलब होता है किसी भी वर्ब के साथ कोई फ्रेज, कोई प्रपोजिशन को यूज करना जिससे वो एक ईडियम एंड फ्रेज का रूप ले ले। जैसे अगर हम बोले गेट अप, तो गेट अप का मतलब होता है उठ जाओ, तो गेट अप, गेट के साथ अप यूज करा और उसका मीनिंग समथिंग डिफरेंट हो गया। And prepositional phrases, cohesive devices, punctuation, semicolon, colon, dash, hyphen, parenthesis और use of brackets and exclamation mark. दोस्तों ये याद रखना है, यहाँ पर आपको पंचुएशन के एरर्स भी मिलेंगे, मतलब जनरली कभी पंचुएशन के लिए नहीं बोला जाता है, लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन बन जाता है कि भाई इसका करेक्ट पंचुएशन लगाकर सेंटेंस क्या होगा, तो इस तरह के क्वेश्चंस भी आपसे पूछ लिए जाते हैं। देखिए एचटेट के एग्जाम में अगर हम बात करें तो वहाँ पर हमारे पास ये भी पूछा गया था कि ये कौन सा फिगर ऑफ स्पीच है, ये कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच है। तो उम्मीद है कि TGT-PGT में भी आपको इस तरह का क्वेश्चन यहाँ पर भी मिल सकता है। ठीक है, तो बी प्रिपेयर्ड फॉर दैट। उसके बाद ये हो गया हमारा टीजीटी का सिलेबस और English का। अब English में मैं आपको यहाँ पर एक बात और बताना चाहूँगी कि अगर हम English के ग्रामर वाले सिलेबस की बात करें तो उसमें क्या-क्या है जो आता है, जो स्पॉटिंग एरर्स आते हैं या फिर जैसे फिलअप्स आते हैं, क्लॉज टेस्ट आते हैं, वोकैबुलरी आती है, एंटोनियम, सिनोनियम्स, ठीक है, तो ये सारी की सारी चीज़ें डायरेक्ट आ जाती हैं। अब इसमें क्या-क्या आ जाता है वो मैं आपको बता देती हूँ। जैसे इसमें फिलअप्स आ जाते हैं। फिलअप्स क्या होता है, फिल इन द ब्लैंक्स, मतलब एक सेंटेंस गिवन होगा उसमें एक ब्लैंक होगा जिसका, जिसके कुछ वेरियस ऑप्शंस होंगे जो कि आपको करेक्ट आंसर को चूज करना है कि उसमें से कौन सा करेक्ट आंसर होगा। किसी को कोई भी डाउट हो यहाँ पर तो पूछ सकते हैं।
ओके, इसके बाद आपके स्पॉटिंग एरर्स हो जाएंगे। स्पॉटिंग एरर्स का मतलब होता है कि आपको एक सेंटेंस गिवन होता है, उस सेंटेंस में कुछ पार्ट्स में एक पार्ट में एरर होता है, वो एरर आपको आइडेंटिफाई करना होता है कि कौन से पार्ट में है। ये सारे के सारे हमारे बेस करेंगे पार्ट्स ऑफ स्पीच पे। पार्ट्स ऑफ स्पीच कैसे होते हैं, जैसे noun, pronoun, adverb, adjective, article, not article sorry, adverb, adjective, verb, है ना। उसके बाद आ जाता है आपका इंटरजेक्शन, हालांकि इंटरजेक्शन से क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं। उसके बाद प्रपोजिशन है, कंजक्शन है, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये तो हो गया आपके पार्ट ऑफ स्पीच। बचता है आर्टिकल, टेंसेस, तो टेंसेस के बेस पर भी आपसे क्वेश्चंस को पूछा जाता है, ठीक है, स्पॉटिंग एरर्स भी और फिलअप्स भी। इसके बाद आ जाते हैं हमारे वोकैबुलरी का सेक्शन। वोकैबुलरी होती है एंटोनियम्स, मतलब opposite words, synonyms, one word substitution पूछ लिया जाता है आपसे, एक ही क्वेश्चन चाहे पूछा जाए लेकिन पूछ लिया जाता है। और जो एंटोनियम सिनोनिम्स हैं वो बेसिकली आपसे ना एक पूरे सेंटेंस में दिया होता है। No ma'am, there is no negative marking, इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग का जिक्र नहीं है। 180 क्वेश्चन, 180 मार्क्स, 180 मिनट्स, ये बहुत अच्छा बेनिफिट है आप लोगों के लिए, ठीक है। तो मतलब टिल now इसमें मैंने अभी तक कोई नहीं पढ़ा है कि नेगेटिव मार्किंग का वहाँ पर क्लॉज है कोई। Okay Priya ji, well one word substitution आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आ जाएगा जो ईडियम्स एंड फ्रेजेस हैं वो भी आपको गिवन होंगे। उसके अलावा आपको यहाँ पर आ, और चीज़ें मिल जाएंगी, जैसे स्पेलिंग का एरर मिल जाएगा कि करेक्ट स्पेलिंग कौन सा है, तो स्पेलिंग करेक्ट इनकरेक्ट ये आपसे पूछ लिया जाएगा, तो स्पेलिंग का एरर एक आपको मिल जाएगा, स्पेलिंग वाला क्वेश्चन मिल जाएगा। उसके बाद ये जो स्पॉटिंग एरर्स है वो सारे पार्ट्स ऑफ स्पीच पे डिपेंड होंगे आपके। एक पी क्यू आर एस वाला क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा, आपको सही से अरेंजमेंट करना होगा पी क्यू आर एस वाला, ठीक है, जो रीअरेंजमेंट होता है। एक आपको पैसेज गिवन होगा, पैसेज का आपको अनसीन पैसेज को सॉल्व करना होगा, वो आपको किसी स्टोरी का भी पैसेज दे सकते हैं, किसी पोएम का एक्सट्रैक्ट भी दे सकते हैं, मतलब लिटरेरी भी दे सकते हैं, और एक नॉर्मल पैसेज भी दे सकते हैं। ऐसा कुछ नहीं है कि क्या पता वो अपने आप ही कोई स्टोरी बनाकर आपको दे दें, है ना। तो मोस्टली वैसे स्टोरी में से आ जाता है, तो वो आपको पैसेजेस मिल जाएंगे, ठीक है। तो इस तरह के आपको सारे क्वेश्चन मिलेंगे, कुछ भी डिफरेंट इनसे नहीं मिलने वाला है। And the paper is going to be very easy. एक और चीज़ जो सबसे ज़्यादा फायदा करती है वो है active passive voice. Active and passive voice आपको मिलेगा, और साथ में आपको मिलेगा।
साथ में आपको मिल जाएगा यहाँ पर डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच, जिसे आप नरेशन के नाम से भी जानते हैं। आप मेरी क्लास ज्वाइन कीजिए, मैं आपको ये सारी चीज़ें, सारी ही chapters one by one literature से स्टार्ट करूँगी, ग्रामर तक सारे सेक्शन मैं कवर करूँगी केवीएस के एग्जाम से पहले ही। और एक्टिव पैसिव और डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच के भी मैं बहुत सारे क्वेश्चंस आपके सामने लेकर आऊँगी जो आपको हेल्प आउट करेंगे, और वो भी कुछ इस ट्रिक्स से जिसमें आपको विद इन टू सेकेंड्स आपको एक्टिव पैसिव का आंसर पता लग जाएगा, आपको बहुत ज़्यादा टाइम लगाने की रिक्वायरमेंट नहीं पड़ेगी। तो within two seconds, I am not talking about minutes, I am talking about seconds, कि सेकेंड्स में आपको इसका आंसर पता लग जाएगा कि क्या इसका आंसर करेक्ट होना चाहिए। तो इस तरह की जितनी भी चीज़ें हैं वो आपसे TGT PGT में पूछी जाएंगी। यहाँ तक किसी को कोई डाउट है? Yes, I have already replied Priya ji, there is no negative marking at all, there is no negative marking at all. I hope कि I am audible to you. No negative marking is there. Okay, यहाँ तक किसी को कोई भी डाउट? तो ये सारा सिलेबस आपका रहने वाला है पीजीटी और TGT English में। अब देखिए इसके अलावा थोड़ा सा हम पीआरटी की तरफ भी चलेंगे। पीआरटी का सिलेबस क्या रहता है, ताकि कुछ बच्चों को वहाँ भी कंफ्यूजन रहती है, वो भी उनकी क्लियर हो जाए और वो भी उनके माइंड में ना रहे कि कहीं इससे कोई क्वेश्चन आता है तो वो कैसे आता है। बाकी इसके लिए आज एक प्रियंका मैम एक इवेंट भी करने वाली हैं, तो आप उसको भी देख सकते हैं। वहाँ पर आपको सारी केवीएस की इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगी कि किस किस तरह से आपका एग्ज़ाम आएगा, ठीक है। वो पैटर्न वगैरह वो सारी चीज़ें वो वहाँ पर आपसे डिस्कस करेंगी, तो वो भी आप जाकर देख सकते हैं। और कोई डाउट हो तो पूछिए जल्दी से।
पूरा 85 पेजेस में आपको सारा सारा यहाँ पर सिलेबस मिल जाएगा, जो कि आपको बहुत ज़्यादा हेल्प आउट करने वाला है आज आपके पूरे सिलेबस में। देखिए मैंने यहाँ पर सिर्फ English का नहीं रखा है, सारा सिलेबस आपका रखा है, तो सारे सिलेबस आप यहाँ पर देख पाएंगे, ताकि किसी भी बच्चे को कोई भी कन्फ्यूजन हो कि मैम अकाउंट्स का नहीं मिल रहा, मैम हिंदी का सिलेबस नहीं मिल रहा, मैम इसका सिलेबस नहीं मिल रहा, तो यहाँ पर आप सारा सिलेबस ईच एंड एवरीथिंग आप यहाँ पर देख सकते हो। कोई इन्फॉर्मेशन ऐसी नहीं है जो मैंने आपको ना दी हो, तो सारी ही चीज़ें मैंने आपको इसमें बताई हुई। देखिए अगर हम पीजीटी के सिलेबस की बात करें तो आपका जो स्पेसिफिक सिलेबस फॉर पीजीटीज़ हैं वो रहता है, उसके अलावा सब्जेक्ट स्पेसिफिक सिलेबस भी रहता है। मतलब जो भी हमारा एक तो सिलेबस आ जाता है जो पूरा इंटायर सिलेबस आ जाएगा जिसमें ग्रामर वाला पार्ट हो जाएगा, और एक होता है जिसमें हमारा सिर्फ वो ही पार्ट होता है, तो वहाँ पर आपको सिर्फ और सिर्फ वो मिल जाता है जो कि स्पेसिफिक उसी के लिए है। यहाँ पर आपको सारा एग्जाम पैटर्न भी गिवन है। किसी को कोई डाउट तो जल्दी जल्दी बता दीजिए। यस, यहाँ तक किसी को कोई डाउट? देखिए पीआरटीज़ का हम थोड़ा सा देख लेते हैं कि पीआरटीज़ में क्या है। पीआरटीज़ में भी आपको सेम वही मिलेगा, जो नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस होंगे वो आपको मिल जाएंगे दस और दस ही मार्क्स के मिल जाएंगे English में। एंड अगर हम पीआरटी का सिलेबस की बात करें तो सिलेबस भी एक बार देख लेते हैं यहाँ पर कि अगर पीआरटी का सिलेबस रहता है तो क्या रहेगा।
Yes, any doubt to anyone? देखिए मैंने अब आपको आपके साथ यहाँ पर पीजीटी, टी, पीआरटी और सबका सिलेबस यहाँ पर मैंने आपके साथ डिस्कस किया है। तो आई होप कि आपको अब इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। यहाँ पर आप सारा ही सिलेबस देख पा रहे होंगे कि सारा ही सिलेबस यहाँ पर मैंने कवर किया है। तो it will definitely help you out in your preparations. और आप मेरी क्लास अगर रोज़ ज्वाइन करेंगे तो आपको यहाँ पर लिटरेचर का सारा सिलेबस मिल जाएगा, entire syllabus of English literature जो हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे और जो कि आपको हेल्प आउट करेगा आपके एग्ज़ाम में। आपको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है, इसमें ही आप जाकर सारा का सारा सिलेबस देख सकते हैं। देखिए यहाँ पर Physics वगैरह इन सब का भी सिलेबस आपको गिवन है। और धीरे धीरे यहाँ पर देखते हैं, ये आपको दे रखा है पूरा Biology का सिलेबस भी दे रखा है, ताकि बायो का भी आप सिलेबस यहाँ पर देख सकते हैं, कंप्यूटर साइंस का भी है। और उसके अलावा आपके पास यहाँ पर अकाउंटेंसी का भी सिलेबस है, अगर कोई अकाउंटेंसी का देखना चाहता है तो। Economics का आपका सिलेबस है, लेकिन पूनम मैम आपके साथ इंडिविजुअली उसे डिस्कस भी करेंगी। ये आपका बाकी और सिलेबस है। English का सिलेबस मैंने आपके साथ पूरा का पूरा डिस्कस किया ही है, यहाँ पर सेम यही सिलेबस रहेगा आपका, और पीआरटी में भी आपका यही सिलेबस रहने वाला है।
देखिए और भी जो वेरियस पोस्ट हैं उनके लिए भी यहाँ पर सिलेबस गिवन है। एक बार आ जाते हैं पीआरटी के सिलेबस पे। देखिए ये आपका आ जाता है पीआरटी का सिलेबस। पीआरटी के सिलेबस में क्या क्या है ये भी देख लेते हैं एक बार English में। यहाँ पर ग्रामर में आपको नाउन्स मिलेंगे, pronouns, adjective, adverbs, is are am का यूज़ पड़ेगा, ठीक है। देखिए यहाँ पर आपको हैज़ हैव का मिल जाएगा यूज़। अब एक बात बहुत अच्छी गिवन है यहाँ पर कि आपको यहाँ पर ऑलरेडी गिवन है कि आपको इज एम आर का यूज़ करना है, हैज़ हैव का यूज़ करना है। टेंस फॉर्म्स में ज़्यादा नहीं बट सिंपल प्रेजेंट आपको करना है, प्रेजेंट कंटिन्यूस आपको करना है। उसके अलावा सिंपल पास्ट टेंस है, आपको यहाँ पर पास्ट इंडेफिनिट मिल जाएगी, पास्ट कंटिन्यूस। तो देखिए सिर्फ और सिर्फ कौन कौन सी टेंस है यहाँ पर, सिंपल प्रेजेंट मतलब present indefinite, then present continuous, simple past मतलब पास्ट इंडेफिनिट और पास्ट कंटिन्यूस। उसके अलावा कुछ नहीं है। एक्सप्रेसिंग फ्यूचर, जो कंटिन्यूस जब एक्सप्रेस करती है फ्यूचर को, विल बी गोइंग मतलब फ्यूचर कंटिन्यूस आपको मिल जाएगी। आर्टिकल ए एन द आपको मिल जाएगा, दिस दैट दीज दोज का यूज मिल जाएगा डिटर्मिनर्स और एम्प्टी सब्जेक्ट्स में। क्वेश्चन वर्ड्स वो जो डब्ल्यू एच फैमिली से बिलोंग करते हैं, जैसे व्हेन, हाउ, व्हाट, तो ये सब आपको मिल जाएगा। उसके अलावा आपको कंजक्शन में एंड और बट का यूज़ मिल जाएगा। उसके अलावा आपको पंचुएशन मार्क्स, पंचुएशन मार्क्स मतलब कॉमा लगाना है कि फुल स्टॉप लगाना है, full stop, comma, question mark and inverted commas, बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं होगा। पॉजिटिव एडजेक्टिव्स हैं और प्रेपोजिशंस हैं। पॉजिटिव एडजेक्टिव्स कौन से होते हैं दोस्तों, जैसे अगर हम बात करते हैं कभी भी कि आपका माई और माइन, तो इनमें क्या डिफरेंस है, तो माई क्या हो जाता है, पॉजिटिव एडजेक्टिव हो जाता है। माई, हर, हिज, ये सारे वर्ड्स आपसे पूछ लिए जाएंगे। एंड इसके अलावा आपसे प्रपोजिशंस पूछ लिए जाएंगे, तो प्रपोजिशंस का यूज़ आपसे पूछ लिया जा सकता है।
जिसमें आ जाता है in, on, at, by, after, before and so on. इस पे बेसिस क्वेश्चंस मिल जाते हैं जो आपके एरर्स में से भी आ जाते हैं, फिल इन द ब्लैंक से भी आ जाते हैं, और आपका जो मोस्टली आपको फिल इन द ब्लैंक्स में ही मिलेंगे, फिल इन द ब्लैंक्स की फॉर्म में ही मिलेंगे। या बहुत हुआ तो प्रपोजिशन से स्पॉटिंग एरर्स भी पूछ लिए जाते हैं। जैसे अभी अभी जो रिसेंटली एच टेट का एग्जाम हुआ है तो उसमें से प्रपोजिशन के ओमिशन ऑफ प्रपोजिशन से एरर को पूछा गया। तो ऐसे वेरियस आपको, और वहाँ से फिलअप्स भी पूछे गए, तो ये तो आपको ज़रूर ही ज़रूर मिलते हैं। वर्ब में आपको बहुत कम यहाँ पर गिवन है, is am are has have का यूज सब पूछा गया है। टेंसेज में भी आपको परफेक्ट टेंस पढ़ने की रिक्वायरमेंट नहीं है, सिर्फ और सिर्फ इंडेफिनिट और कंटिन्यूस टेंस से काम चल जाएगा if you are going to take PRT exam. लेकिन दोस्तों हम यहाँ पर टेंसेस कंप्लीट पढ़ेंगे क्योंकि आपका जो TGT PGT है हमें इसे फोकस करना है, और TGT PGT में एंटायर टेंसेस आपसे पूछी जाएंगी, वहाँ पर सब कुछ पूछा जाएगा, इसलिए हम उनको डिटेलिंग ज़्यादा करेंगे। अब जल्दी से मुझे यहाँ तक बता दीजिए, यहाँ तक किसी को कोई भी डाउट। तो English का सिलेबस हमने देखा, TGT PGT के लगभग सेम सिलेबस है, थोड़ा बहुत डिफरेंस है तो वो चैप्टर्स का। TGT और PGT में जो लिटरेचर के चैप्टर्स हैं वो थोड़े से नंबर ऑफ इंक्रीज हो जाते हैं। PRT में ग्रामर वाला सेक्शन जो है वो यही है और इसी से आपको तैयारी करनी है। वेल आई होप कि ये सब आपको क्लियर हुआ होगा। अगर आपको सिलेबस समझ में आया एंड ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा and don't forget to press on the like button also. इसमें आपके और भी सिलेबस आपको मिल जाएंगे जो आप पढ़कर अपना एग्ज़ाम की तैयारी कर सकते हैं। और नेक्स्ट क्लास में आप TGT की क्लास में मुझे मिलेंगे, TGT PGT की क्लास में कल नेक्स्ट क्लास से हम उसको स्टार्ट करेंगे और कुछ चैप्टर्स को हम पढ़ना शुरू करेंगे। तो जब तक के लिए bye bye, take care and see you again. Yes, यहाँ पर आपको Maths वगैरह का भी सिलेबस मिल जाएगा सो दैट आप अपने सारे जो डाउट्स हैं वो क्लियर कर पाएंगे। बाकी हम मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में एक नए वीडियो के साथ, नए चैप्टर के साथ, और वहाँ पर वो सारी चीज़ें हम पूरे KVS का सिलेबस यहाँ पर कोशिश करेंगे कि KVS इस बार हमें टारगेट करना है और KVS को हमें क्लियर करके रहना है। तो KVS का हम सारा सिलेबस यहाँ पर डिस्कस करेंगे। आई होप कि आपको पसंद आएगा। Please like, share and comment करना ना भूलिएगा। Thank you very much.